स्वागत है वापस हमारे शो में, जहां हम आपको विज्ञान जगत की धधुमधुकाती खोजों से रूबरू कराते हैं। आज हम Dark Matter के रहस्यमय दायरे में प्रवेश करते हैं, जहां नए खुलासे सामने आए हैं जो ब्रह्मांड के बारे में हमारी समझ को बदल कर रख रहे हैं। गौरतलब है कि Dark Matter एक ऐसा पदार्थ है जिसे हम अभी तक देख नहीं पाए हैं। ये किसी भी प्रकार का प्रकाश या विकिरण उत्सर्जित नहीं करता है, जिससे इसका पता लगाना बेहद मुश्किल हो जाता है। लेकिन वैज्ञानिकों का मानना है कि यह ब्रह्मांड का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, लगभग बयासी परसेंट। Dark Matter के गुरुत्वाकर्षण प्रभाव से ही आकाश गंगाएं और तारे एक साथ बंधे रहते हैं। आज रात के इस कार्यक्रम में हम इन नए खुलासों पर चर्चा करेंगे और जानेंगे कि Dark Matter ब्रह्मांड को कैसे प्रभावित करता है। साथ ही हम यह भी देखेंगे कि वैज्ञानिक इस अदृश्य पदार्थ का पता लगाने के लिए क्या प्रयास कर रहे हैं। Dark Matter के प्रकार। वैज्ञानिक अभी भी यह पता लगा रहे हैं कि Dark Matter किस चीज से बना है। कई सिद्धांत मौजूद हैं। कुछ का सुझाव है कि यह WIMPs WIMPs weakly interacting massive particles से बना हो सकता है, जो भारी लेकिन दुर्लभ कण होते हैं। अन्य सिद्धांत एक्सियन एक्सियंस जैसे और भी विदेशी कणों का प्रस्ताव रखते हैं। अनुसंधान के तरीके। Dark Matter को सीधे देखने में असमर्थ होने के कारण वैज्ञानिक अप्रत्यक्ष रूप से इसका अध्ययन करते हैं। उदाहरण के लिए वे आकाश गंगाओं के घूमने के तरीके और दूर के सुपरनोवा विस्फोटों के गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग प्रभाव का विश्लेषण करते हैं। ये दोनों घटनाएं इस बात के प्रमाण देती हैं कि वहां पर कोई अदृश्य द्रव्यमान मौजूद है, जिसे हम Dark Matter मानते हैं। अनुसंधान में नई प्रगति। जैसा कि इस शो की शुरुआत में बताया गया था, हाल ही में Dark Matter को समझने में कुछ नई जानकारियां मिली हैं। शायद आज रात हम इस बारे में विस्तार से बात कर पाएंगे कि ये खोजें Dark Matter के रहस्य को कैसे खोलने में मदद करती हैं। भविष्य के मिशन। अंतरिक्ष एजेंसियां Dark Matter का पता लगाने के लिए विशेष उपग्रह और प्रयोगशाला प्रयोगों का निर्माण कर रही हैं। ये मिशन शायद हमें यह बताने में सक्षम होंगे कि Dark Matter वास्तव में क्या है और यह ब्रह्मांड को कैसे आकार देता है। वैज्ञानिक। हमारी टीम के निष्कर्षों ने Dark Matter के व्यवहार के एक उल्लेखनीय पहलू का खुलासा किया है। आकाश गंगाओं की गतिविधियों के सूक्ष्म विश्लेषण के माध्यम से हमने Dark Matter कणों के बीच परस्पर क्रिया का संकेत देने वाली सूक्ष्म तरंगों का पता लगाया है। यह पहले से परिकल्पित की तुलना में कहीं अधिक जटिल और गतिशील प्रकृति का सुझाव देता है।
विवरण डिटेल्स। वैज्ञानिकों की टीम ने आकाशगंगाओं की गति का अध्ययन करके एक महत्वपूर्ण खोज की है। उन्होंने Dark Matter कणों के बीच परस्पर क्रिया के संकेत पाए हैं। बदलती हुई धारणा, शिफ्टिंग परसेप्शन। अब तक यह माना जाता था कि Dark Matter कण मुख्य रूप से गुरुत्वाकर्षण के माध्यम से परस्पर क्रिया करते हैं। यह नया शोध इस धारणा को चुनौती देता है और सुझाव देता है कि उनके बीच अन्य प्रकार की बल भी काम कर रहे हैं। ये खोज भौतिकी के मानक मॉडल को भी प्रभावित कर सकती है, जिसे वर्तमान में प्राथमिक कणों और उनके अंतःक्रियाओं का सबसे सटीक विवरण माना जाता है। Dark Matter मॉडल को परिष्कृत करना, रिफाइनिंग Dark Matter मॉडल्स। वैज्ञानिकों द्वारा प्रस्तावित विभिन्न Dark Matter सिद्धांत हैं। यह नया डेटा मौजूदा मॉडलों को परिष्कृत करने और यह पता लगाने में मदद कर सकता है कि कौन से सिद्धांत Dark Matter के वास्तविक व्यवहार के अनुरूप हैं। शायद यह खोज पूरी तरह से नए सिद्धांतों के निर्माण का भी मार्ग प्रशस्त करेगी। भविष्य के अनुसंधान के लिए दिशा, डायरेक्शन फॉर फ्यूचर रिसर्च। यह खोज Dark Matter अनुसंधान के क्षेत्र में एक बड़ा कदम है। वैज्ञानिक अब यह पता लगाने के लिए और अधिक प्रयोगों का डिजाइन तैयार कर सकते हैं कि Dark Matter कण कैसे परस्पर क्रिया करते हैं और वे किन बलों के माध्यम से संचार करते हैं। ये प्रयोग हमें Dark Matter के रहस्य को ऊ अनरैवलने और यह समझने में मदद कर सकते हैं कि यह ब्रह्मांड को कैसे आकार देता है। यह पारंपरिक रूप से माना जाता था कि Dark Matter कण केवल गुरुत्वाकर्षण के माध्यम से परस्पर क्रिया करते हैं, लेकिन यह नया शोध इंगित करता है कि उनके बीच अन्य प्रकार की परस्पर क्रिया भी हो सकती है। ये खोज Dark Matter की हमारी समझ को बदल सकती है और यह सुझाव देती है कि यह पहले से सोचे जाने से कहीं अधिक जटिल पदार्थ हो सकता है।
अंधकारपूर्ण पदार्थ के उम्मीदवार, Dark Matter कैंडिडेट्स। जैसा कि हमने चर्चा की, वैज्ञानिक अभी भी इस बात को सुलझाने में लगे हैं कि Dark Matter किस चीज से बना है। कुछ सिद्धांतों का सुझाव है कि यह विमप्स, वैम्पस से मिलकर बना हो सकता है, जो भारी लेकिन बहुत कम पाए जाने वाले कण हैं। अन्य सिद्धांत एक्सियन, एक्सियंस जैसे और भी अधिक विचित्र कणों की ओर इशारा करते हैं। वैज्ञानिक इन कणों का पता लगाने के लिए विशेष प्रयोगशाला प्रयोग कर रहे हैं। अम रास्ता, इनडायरेक्ट डिटेक्शन। चूंकि हम Dark Matter को सीधे नहीं देख सकते, वैज्ञानिक अप्रत्यक्ष रूप से इसका अध्ययन करते हैं। उदाहरण के लिए, वे ये देखते हैं कि Dark Matter अन्य पदार्थों के साथ कैसे गुरुत्वाकर्षण से परस्पर क्रिया करता है। वे दूर के आकाशगंगीय पिंडों के प्रकाश के गुरुत्वाकर्षण लेंसिंग प्रभाव का भी विश्लेषण करते हैं। इस लेंसिंग प्रभाव से वैज्ञानिक यह अनुमान लगा सकते हैं कि रास्ते में कितना Dark Matter मौजूद है।
हालिया खोजों की व्याख्या, इंटरप्रिटिंग रीसेंट फाइंडिंग्स। आज रात के कार्यक्रम में हम विशेष रूप से ऑब्जर्वेटरी रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम से प्राप्त हालिया टिप्पणियों पर ध्यान केंद्रित करेंगे। शायद इन अवलोकनों ने Dark Matter के वितरण या उसके गुणों के बारे में कुछ नया सुराग दिया है। वैज्ञानिक इस डेटा का उपयोग मौजूदा सिद्धांतों को मजबूत करने या उन्हें चुनौती देने के लिए कर सकते हैं। ब्रह्मांड का एक महत्वपूर्ण टुकड़ा, a crucial piece of the puzzle. Dark matter ब्रह्मांड का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और इसे समझना ब्रह्मांड के विकास और संरचना के बारे में हमारी समग्र समझ को पूरा करने के लिए आवश्यक है। Dark Matter के बारे में जितना अधिक हम सीखते हैं, उतना ही हम इस अद्भुत ब्रह्मांड के बारे में अधिक जान पाएंगे जिसमें हम रहते हैं। अदृश्य और रहस्यमय Dark Matter ब्रह्मांड का एक बहुत बड़ा हिस्सा है। यह अपने गुरुत्वाकर्षण प्रभाव के जरिए ब्रह्मांड को प्रभावित करता है, लेकिन अभी तक इसे सीधे तौर पर देखा नहीं जा सका है। हालांकि हाल ही में ऑब्जर्वेटरी रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम से प्राप्त आंकड़ों ने इस मायावी पदार्थ के बारे में हमारी समझ को थोड़ा और स्पष्ट किया है। Dark Matter का प्रभाव, Dark Matter का गुरुत्वाकर्षण प्रभाव आकाश गंगाओं के घूमने के तरीके और तारों के समूहों को एक साथ बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वैज्ञानिकों का मानना है कि दृश्य पदार्थ जैसे तारे और ग्रह ब्रह्मांड के कुल द्रव्यमान का केवल एक छोटा सा अंश है और बाकी सब कुछ Dark Matter से बना है। हालिया अवलोकनों का महत्व। ऑब्जर्वेटरी रिसर्च इंस्टीट्यूट का नाम द्वारा किए गए हालिया अवलोकन Dark Matter के गुणों या इसके वितरण के बारे में नया सुराग दे सकते हैं। यह हमें यह समझने में मदद कर सकता है कि Dark Matter ब्रह्मांड के विकास और संरचना को कैसे प्रभावित करता है। अनुसंधान की चुनौतियां। Dark Matter के बारे में सीखना मुश्किल है क्योंकि हम इसे सीधे नहीं देख सकते। हालिया अवलोकनों का डेटा वैज्ञानिकों को Dark Matter मॉडलों को परिष्कृत करने और यह पता लगाने में मदद करेगा कि यह अन्य प्रकार के पदार्थों के साथ कैसे परस्पर क्रिया करता है। भविष्य की दिशा। आने वाले वर्षों में उम्मीद है कि नई पीढ़ी के टेलीस्कोप और कण त्वरक हमें Dark Matter के रहस्य को सुलझाने में और भी अधिक सहायता प्रदान करेंगे। शायद एक दिन हम यह पता लगा सकेंगे कि Dark Matter वास्तव में क्या है और यह ब्रह्मांड के विकास में किस भूमिका निभाता है।